हलो गाइस, दिस साइट आनन सिंग राजपूत, आप देख रहे हो अपना चैनल जेसिका एडियो और आज मैं क्लास नहीं ले रहा हूँ, उससे पहले ही कुछ आ गया हूँ, कुछ बताना चाता हूँ यह सब मेरे इस्टुडेंट के लिए है, कि मुठी में कुछ सपने लेकर, भर के जेबो में कुछ हासाएं, दिल में है अर्मान यही, कुछ कर जाएं, कुछ कर जाएं सूरस सा तेज नहीं मुझ में, जलता हुआ देखोगे, तुम मुझको मेरी हद रोसन करने से, तुम मुझको कब तक रोखोगे, तुम मुझको कब तक रोखोगे मैं उस माटी का ब्रिच नहीं, जिसको नदियों ने सीचा है मैं उस माटी का ब्रिच नहीं, जिसको नदियों ने सीचा है बंजर पत्थर में रहके मैंने मृत्व से जीवन खीचा है मैं सागर से भी गहरा हूँ, तुम कब तक मुझे रोखोगे मैं सागर से भी गहरा हूँ, तुम मुझको कब तक रोखोगे मिटने वाला नाम नहीं मैं तुम मुझको कब तक रोखोगे तुम मुझको कब तक रोखोगे सो इसी बात के साथ मैं और भी कुछ बताना चाहता हूँ जैसे कि जितने स्टुडेंट पढ़ते हैं इसमें जैसे कि कि निटस्पिरेंट होएं जैसे कोई भी हैं सबसे पहले क्या आपके उपर ब्लीव है कि मैं इसको कर ले जाऊंगा हम आनता हूं कि physics chemistry bio डर लगता है आपको I know that डर सबको लगता है लेकिन सबसे पहले आपको अपनी उपर विश्वास होना चाहिए कि मैं कर सकता हूं इसको मैं सबसे पहले इसको कर सकता हौं और definitely आपसे होगा अगर आप में अगर ये अंदर से विश्वास आ गई definitely आपसे होगा I'm 100% sure लेकिन सबसे पहले आप की उपर वो विश्वास होनी चाहिए हाँ मैं इसको कर सकता हूं मत मानो कभी Don't underestimate yourself अपने आपको किसी से कम मत आगो कि मुझे ये बनना है, मुझे वो बनना है मुझे उस भाईया के जैसे बनना है, मुझे ऐसे no कोई भी चीज वो उपर वाला गलत नहीं बनाता है एक वाद ध्यान देना, सबके अंदर एक टैलेंट छुपी हुई, कब आप पहचान जाओ आपके उपर डिपेंड है ममी पापा बहुत फोर्स करते हैं मेरा बेटा परता नहीं, मेरी बेटी परती नहीं है doesn't matter, कुछ नहीं होने वाला इससे वो लड़का स्वयम से जब पहचान लेगा, जब वो खुद से पहचान लेगा कि हाँ मुझे ये करना है तब जाके वो करेगा, आपके कहने से लाग कहोगे नहीं करेगा वो मारो पीटोगे, कुछ नहीं होने वाला उससे अपलिप्ट योर्सेल्फ, बिकॉज नो वन is going to do it for you, आप सब के लिए बोल डाउं, अपलिप्ट योर्सेल्फ बिकॉज नो वन is going to do it for you अपने आप से स्वयम से उठे, मम्मी पापा कब तक यार तुम्हारा हेल्प करेंगे 20-22 साल के हो गए हो तुम सब खुद पे, मम्मी पापा पे डिपेंड हो खुद पे डिपेंड होना सीखो मुझे हाँ, मुझे कुछ अलग करना है और बात आगी जहां तक है नीट का, ठीक है, जेई मेंस का ये सब मानता हूँ, पैसे देते हैं करते आप सब हो, ठीक है कभी-कभी सोच लिया करूँ कि पैसे देते कहां से हो सब, अगर पढ़ने का बहुत मोटिवेशन खुशते हो ना तुम सब मोटिवेशन, ये संदीब महसुरी जी का और भी भहुत सारी लोग है मोटिवेटर हैं, उनका मोटिवेशन खुशते हो, सबसे बड़ी मोटिवेशन तुमारी है, तुमारी मम्मी पापा, आप कोटा है, एलन हो, एलन इंस्टिट्यूट में पढ़ ले हो, कहीं भी पढ़ ले हो, whatever, I don't, मैं नहीं जानता कि कहां पर पढ़ते हो, सबसे पहले आप मोटिवेशन खुशते वारे यार, मन ही नहीं लगता, मैं मोटिवेशन सुन ल एक एस्पिरेंट हो, तो हाँ मुझे एक अच्छा डक्टर बनना पड़ेगा, मुझे एक अच्छा डक्टर बनना है, यह जो चीज़े आप पढ़ रहे हो आज, यह जो चीज़े आज पढ़ लोग, आपके हाथों में किसी दिन एक की लाइफ होगी, एक नहीं हजारों लो सकता हूँ, और जिस दिन ये विलीप आपके अंदर आया, ये विश्वास, ये भावना आपके अंदर कूट-कूट के भर गई, यहां मैं इसको कर सकता हूँ, आपको रोकने वाला कोई पैदा भी नहीं हुआ, एक बाद ध्यान देना, कुछ मैं इसमें मूवी सजेसन करू ये तो मैं दे ही रहा हूँ, इसको मैं बोल ला हूँ, तो इस पे आप एक मूवी मेरे कहने से देख लेना, एक डाक्टर की मौथ, एक मूवी है, ओके, मतलब इसका मतलब यह नहीं है, कि उसमें मर जाता है, हाँ लेकिन कितने उसमें निगेटिव थिंकिंग के होते हूँ, इसको बोलते हैं, उस मूवी में बताई गई है, उस डाक्टर के अंदर होते हैं, मैं बार-बार उस मूवी को देखता हूँ, जितना देखता हूँ, उतना मुझे अच्छा लगता है, कुछ ना कुछ उसमें नई पॉइंट, जितने मेरे नीट एस्पेरेंट हैं, सब देखे उसको, बहुत अच्छी मूवी है वो, ठीक है, किसको बोलते हैं, अपने उपर विश्वास होना, लेकिन फिर भी जब कोई अगर डी मोटिवेट तुम्हें कर रहा है, नहीं कर सकते हो, नहीं कर सकते हो, फिर भी वो डाक्टर अडा रहता है, उस पे, लिप्रेसी ए हैं, लेकिन फिर भी उन सब चीजों को सामना करके वो निकल जाता है उससे, अट लास्ट में उसको अब्रोड जाने का एक ओफर मिलता है, उसको कि आप आ जाई हैं यहाँ पे, तो इंडिया में टैलेंट की कमी ही नहीं है, आज अमेरिका इतना डेविलप है क्यों हैं, इं अपने उपर एक विश्वास रखी, आप सबके अंदर कम सकती नहीं है, ठीक है, यंग हो अभी, इस एनर्जी को पोजिटिव वे में जनरलाइज करो, कहां जाना है, आपको कौन सा डारेक्शन होना चाहिए, पहली बात तो यह है, मैं आप सबको बताना देना चाहता हूँ आप अपना एक एम निश्चित करो, कि मुझे यह बनना है, यह मुझे मुझे वहां तक जाने के लिए मैं पागल रहूँगा, कुछ भी मुझे करना पड़े, इस चीज को सबसे पहले पहचानो, एम नहीं होगा, मेरे बलेज में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, कुछ नही तीर मारे हुएं, कि हाँ, सूट इन दर डार्कनेस, अधेरे में तीर चलाए हुएं, सोचते हैं, कही न कहीं तो लगेगा ही, ऐसा कुछ नहीं होता, हाप हो नीट एस्पिरेंट, फॉर्म भर रहे और इंडियान आर्मी में, कुछ होगा आपका, आपका टॉपिक, उस टॉ मैं भी आप सब के सामने खड़ा हूँ, मैरी भी बहुत प्रॉब्लम है इसमें, लेकिन क्या मैं अपने ड्रीम को गिव अप कर दू, हार मान जाओ, नहीं, मैं उस चीज को कुछ ना कुछ करूँगा, ऐसी चीज करूँगा, कि हाँ, मैं उस चीज को उस अपने बेसिक पॉ प्रॉब्लम पढ़ जाती है, और आज कल की अगर बात की जाए, अगर हंडेट परसेंट अपके कंसेंटेंसी है, अगर फुल कॉन्फिडेंस है, तो आप, आपके पास बहुत सारी सुध्धा उपलब्ध है, ओनलाइन क्लासेस हैं, अब बात आती है, सस्क्रिप्शन के ओन कर देते हैं, नीट, बात आ रहें समझ में, अपने अंदर की चीजों को जानो, अपने अंदर की चीजों को अगर जान गये कि हाँ, मैं यह कर सकता हूं, देखो, ऐसी बात नहीं होते हैं, कि सब कुछ, सब कुछ student ही करते हैं, सब कुछ, आज आप सब क्या हो, आज भारत के आप भाविस हो, आप भारत के भाविस हो, इस चीज को जानो आप, सबसे बड़ी अगर पावर अगर पूछे जाएगे, तो student पावर है, अगर यह अगर अपने आप पे उतारा है न, फिर कोई भी इनको रोग नहीं सकता है, सबसे बड़ी पावर, student पावर होती है, दो ची करते हो, तीन या चार घंटे करते हो, तब जाके उतना ठकते हो, वो mentally work उतना कर देता हो, ठक जाता है वो, इस बावर को आप बढ़ाई, अब बात आती है, पढ़ने वाले कि कुछ बच्चे मुझे बोलते हैं कि आप बढ़ाई कैसे करें, मैं नहीं बोलना हूँ कि आप र लेकिन जो अभी आपका माइंड चलता है, वो माइंड वैसा आपका नहीं चलेगा बाद में, अभी आप फिर ही होते हो, केवल आपको पढ़ने से, खाने से, खेलने कुदने से, यही मतलब रहता है, बाद में बहुत सारी problem आग जाएंगी, बाद में family को भी देखना ठीक है, divert हो यह वहाँ पे, 5-10 मिनट आधा घंटा गया हो हाँ पढ़ाई करतो, तो आपकी value पता रहती ही, कि हाँ मैंने इतना पढ़ाई किया, 10-10 मिनट जब आप रुखते हो ना, तो समलो की जादत तादात में लोग निकल रहे हैं आपसे, ऐसी पढ़ाई करो, अगर आ Are you getting my point? पाँच मिनट अगर, दस मिनट अगर नहीं पढ़ रहे हो ना, सोचो कि अगर मैं दस मिनट नहीं पढ़ा हूँ, दस मिनट में लोग मेरे से आगी निकल रहे होंगे, नीट एस्पिरेंट हो, जही मैंस एडवांस में, मतलब competitive लेवल का कोई आपको करना होगा, कोई exam देना है आपको, यह सोच लेना कि, रातो रात light बंद नहीं होती हैं उन सबकी, एक बात दिये, जो PUBG वगेरा खेलते हो, गेम ओम खेलते हो, इससे भी ज़्यादा मजा है समझ नहीं आता है, कहां आएगा समझ में, कि आपने 9th धंग से पढ़ा है, 10th धंग से पढ़ा है, 11th, 12th कहां आएगा आपको, हाँ मानता हूं कि 11th में basic होते हैं, हाँ, वहाँ पे basic सारी point मिलते हैं, 11th में 9th के sub topic मिलते हैं उसमें, लेकिन जब यही, जब जैसे कि अभी ए 11th में अगर वह पहले जानता है, उसका सारा term, सारा condition उसका जानता है, उसको बहुत अच्छा लगेगा पढ़ने में, मैं भी teaching करता हूं, ठीक है, मैं भी student हों, कोई teacher नहीं हूं मैं, लेकिन कुछ बच्चों को देखता हूं कि 50 mark में से 45 आ रहे हैं, 46 आ रहे हैं, मेरे अगर बच्चा एक्जाम देने जारा, फेल हो रहा है, बच्चा नहीं फेल हो रहा है, एक बाद ध्यान देना, आप फेल हो रहे हो आप, जो आप अपने आपको teacher बोलते हो, मैं नहीं अपने आपको teacher बोलता है, मैं नहीं teacher हूं, ठीक है, मैं भी एक student ही हूं, ठीक है, और अ बहुत सारे इसमें, जैसे कि कुछ teacher होते हैं, जैसे कि कोई अगर बढ़िया सा topic आ गया, उसमें क्या कर देते हैं, उस topic को remove कर देते हैं, या कोई छोटा point है, उस point को पढ़ाते ही नहीं हैं, क्यों नहीं पढ़ाते हो, अगर competitive exam में अगर वो चीज़े आगर आ गई, कौन बताएगा उसको बच्चे को तो बोल दियो कि हाँ उसको मत पढ़ो निकल जाओ उस टॉपिक से लेकिन अगर वही competitive level में अगर competition level का कोई बच्चा अगर exam nation उसमें आ गया, exam में आया उसके कौन बताएगा उसको फिर फिर यही बोलोगी कि हाँ वो topic बहुत easy था, वो ऐसा ही मैंने निकल दे उसको बूद बूद से घड़ा भरता है एक बात ध्यान देना, छोटी छोटी knowledge लिजिए उसी चीज़ से एक जैसे कि बहुत सारी तालाब होते हैं बहुत सारी नदिया होते हैं उसका पानी कहां एक समुदर में जाके एक अठा होता है तो वही मैंने बता हूँ बूद बूद से घड़ा भरता है एक knowledge लिजिए attend knowledge from lab to tom मतलब जब से आप पैदा होते हैं ना जब तक मरते रहते हैं, सीखते रहते हैं पुछना कुछ, पुछना कुछ जरूर सिखेंगे उसमें और एक बात और होनी चाहिए आप student life में हो अगर आप student life में हो तो सबसे पहले आप एक चीज़ जरूर जानो आपके अंदर एक जैसे कि आपको भूख लगी रहती है ठीक है, तो उसमें आपको चाहिए जितना अगर 3, 4, 5, 6 रोटी अगर दे दी जाएं, चावल दे दी जाएं, सब कुछ खा लेंगे आप भूख लगी रहती है वैसी भी अगर student life में हो तो आप भूखे सबसे पहले बनो भूखे रहने का मतलब या नहीं कि ये सब सारी चीज़े खा जाओ, मैं पढ़ाई की बात कर रहा है कोई भी चीज़ अगर कोई topic चला कोई sir या teacher आपको पढ़ा रहे है उसको सबसे पहले curious रहो sir ये कैसे हो रहा है कहां से यह आया, ठीक है कौन थे इसका नाम कैसे पढ़ा सबको सारी चीज़े पूछो, कुछ teacher क्या करते है avoid करते हैं इस question को बोलते हैं कि जब मैं पढ़ाय करूँ तो पूछा मत करो ये सबसे गलत बात है अगर बच्चा फीज दे रहा है आपको तो बताने कि आपका हक है बहुत mostly इधर और बड़े बड़े teachers तो ऐसे नहीं करते हैं कुछ लोग बच्चे को क्या करते हैं मारते हैं ऐसे नहीं मैंने अपने खुद आखों से देखा है उसको चपल से मारते हैं यहां तक लाट से भी मार दे हैं बच्चे को मैं इस चीज़ को देख चुका हूँ यह चीज़ क्या करनी ठीक होती है वही बच्चे मैं जब पहली बार teaching करने गया एक सुरेश साहू नाम का एक लड़का था उसको कुछ नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं आ रहा था क्या मैं पहली बार उसको गया class 9 में actually वो पढ़ लाए वो hindi भी read करना नहीं आनता है लेकिन मैं गया उससे जब hindi reading उससे करवाया तो कर भी नहीं पा रहा था उससमय तो मैं उसको सबसे पहले उसको stick लेके उसको सबसे पहले Veed कर मानना इस्टार्ट कर दूं उसको नहीं मैंने उसको समझाया कि बेटा ऐसे नहीं करते हैं, आप class 9th में पहुँची है, बच्चा 3rd या 4th में जाता है, writing, reading ये सब करना सीखी जाता है, उसको मैंने प्यार से treat किया, क्यावल बस इतना ही point था, मैंने उसको बहुत प्यार से treat किया, वो interval में अपना खाना भी नहीं खाता था, देखता था, वो डंडे वंडे से पिड़ने से, या लाद से पिड़ने से कुछ नहीं होगा, मैं बता रहो हूँ, अगर बच्चा फेल हो रहा है, तो किवल बच्चा नहीं फेल हो रहा है, आप फेल हो रहे हो, कैसे बच्चे को नहीं समझ में आएगा, आप समझा के तो देखिए, ये universe हमा रिलेट कर देता हूँ, वो टॉपिक क्या हो जाती, easy way में हो समझ जाते हैं बच्चे, तो बस ये सब आपके लिए हैं, और जितने मेरे seniors देख रहे हैं, मैं भी एक student हूँ, कोई बहुत बड़ा, मैं भी अपने आपको नहीं बोलता हूँ कि मैं over smart हूँ, या मैं बहुत रिकार्ड हो रही है, ठीक है, तो अपने अंदर के चीजों को जानो, मैं students के लिए बोला हूँ, अपने चीजों के चीजों को जानो आप, कि हाँ आप इसको कर सकते हूँ, थैंक यू,